नमस्ते दोस्तों, मैं आनंदी, स्वागत है आपका हमारे चैनल health baby care में। दोस्तों हमेशा की तरह आज मैं फिर आप लोगों के सामने बहुत ही मस्त एवं इम्पोर्टेंट वीडियो लेकर आई हूँ, जो खासकर आप लोगों के लिए बहुत ही मज़ेदार होने वाली है। तो दोस्तों बने रहे हमारे वीडियो के साथ, थोड़ा सा भी मिस कर देंगे तो आपको पूरी जानकारी नहीं मिल पाएगी। ये वीडियो आज की हमारी है कि अगर आप शारीरिक कमजोरी से परेशान हैं, आपको थकान है, चक्कर है और नींद की कमी है, भूख नहीं आती है आपको, और हमेशा आपके शरीर में सुस्ती रहती है और आप हमेशा घबराहट होती है और सर में दर्द होता है, एसिडिटी होती है, तो इन सब सारी परेशानियों से छुटकारा पाने के लिए आज हम आपको एक ऐसी खास चीज़ लेकर आए हैं जो इसे अगर दूध में मिलाकर रात को सोने से पहले सेवन करते हैं या अगर सुबह नाश्ते के साथ इसको सेवन करते हैं दूध के साथ, तो आपको इसे बहुत ही फ़ायदा, आपकी हड्डियाँ बहुत ही मजबूत होगी और इससे आपको लंबे समय तक के लिए निरोगी बने रहने में ये नुस्खा आपको बहुत काम करेगा। तो दोस्तों अगर आप भी चाहते हैं कि आपका पावर बढ़े और आप स्वस्थ रहें, तंदुरुस्त, सेवन करने से आपके शरीर की इम्यूनिटी भी काफ़ी बढ़ती है, जो आपके रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में मदद करती है। तो हम जिस चीज़ की बात कर रहे हैं वो है मखाना। दोस्तों आप लोग तो मखाना के बारे में सुने होंगे, लेकिन इसके फ़ायदे के बारे में आप लोग नहीं जानते होंगे कि इसके कितने सारे फ़ायदे हैं, ये किसी चमत्कार से कम नहीं है। तो जी हाँ दोस्तों, ये खासकर मैं पुरुषों के लिए बता रही हूँ कि अगर पुरुषों में ये सब सारी परेशानियाँ आए, थकान, कमजोरी, चक्कर, शारीरिक परेशानी है, अगर आप सेक्सुअल लाइफ से भी ज़्यादा परेशान हैं, तो अगर इसका सेवन करते हैं तो आपको बहुत ही लाभ मिलेगा। जैसे कि दोस्तों मखाना आयुर्वेद के रूप में भी जाना जाता है और इसमें carbohydrate, protein, mineral, fat, phosphorus, पौष्टिक तत्व पाए जाते हैं, जो ये सभी सारे तत्व मिलकर हमें पावर देती है और हमारी शक्ति को बढ़ाती है, साथ ही साथ हमारी हड्डियों को मजबूत करने में काफ़ी मदद करती है। आपको इसके बनाने की विधि मैं बता देती हूँ। आपको दो गिलास दूध लेना है और उसमें एक मुट्ठी मखाना को अच्छे से पानी में धोकर दूध में डालकर उबाल दें और उसमें हल्का सा मिश्री डाल दें। इसको अच्छे से डालकर पका लें, फिर दस मिनट तक इसको अच्छे से पकने दें। फिर उसके बाद थोड़ा सा गुनगुना जब हो जाए आप इसका इसको पी जाएँ। ध्यान रहे कि आप इसको एक साथ ही नहीं पीना है। तो जिस तरह से चाय फूक मार के पिया जाता है उसी तरह से आप इसको फूक मार के पिएं, आपको काफ़ी इससे मदद मिलेगी, बहुत ही राहत मिलेगा। इसे अगर एक हफ्ता रेगुलर करते हैं तो आपकी सारी परेशानियां जड़ से नष्ट हो जाएगी। इसे तो दोस्तों जो लेडीज़ है महामारी के समय में जो सारी परेशानियां, जो दर्द से गुजरना पड़ता है, अगर इसका सेवन करती हैं तो उनको भी दर्द से छुटकारा मिल जाएगा। तो दोस्तों ये मखाना बहुत ही बेस्ट उपाय है। अगर इसको आप रोज़ाना नियमित रूप से जो मैं बताई विधि, अगर इस विधि को रोज़ाना करते हैं तो आपके एक हफ्ते में सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। तो दोस्तों इसमें फाइबर अच्छी मात्रा में पाई जाती है, जो किडनी और दिल के सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद मानी जाती है। दोस्तों मखाने में बहुत ही कम मात्रा में कैलोरी पाई जाती है, जो अगर हमारे पेट में जो चर्बी है उसको कम करती है और इसे खाने से वजन बिल्कुल नहीं बढ़ता है और वो सामान्य स्थिति में बना रहता है। इसलिए अगर मखाना खाते हैं तो इससे आपकी जो वज़न की मात्रा है वो वज़न आपका संतुलित बना रहता है और इसे खाने से आपके शरीर में जो विटामिन की कमी है वो भी पूरी हो जाती है। इससे शरीर की इम्यूनिटी भी काफ़ी मात्रा में बनी रहती है। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ कि आज के हमारे वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर जरूर करिएगा, हमें कमेंट में लिखकर बताना बिल्कुल ना भूलें। और मैं मिलती हूँ किसी अलग और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें, धन्यवाद।